इस समय जिस स्थान पर हम एकत्रित है यहां से कुछी किलोमेटर के फासले पर लगभग धाई हजार साल पुराना एक स्थम्ब लगा हुआ है इस तंब पर प्राक्रित भाषा में लिखा है हेवं लोकसा हित मुखेती अथ यम नातिसु हेवं अर्थात मानवता का कल्यान और सुख सदेव सुनिश्चित किया जाए दाए हजार साल पहले भारत की भूमी ने यह संदेश पूरे विश्व को दिया था आईए इस संदेश को याद कर इस जी ट्वेंटी समीट का हम आरंब करे 21 सदी का यह समय पूरी दुनिया को नई दिशा दिखाने वाला और नई दिशा देने वाला एक महत्वपुन समय है यह वो समय है जब बर्सों पुरानी चुनोतियां हमसे नए समाधान मांग रही है और इसलिए हमें human centric approach के साथ अपने हर दाईत्व को निभाते हुए ही आगे बढ़ना है फ्रेंक्स कोविड 19 के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है युद्ध ने इस trust deficit को और गहरा किया है जब हम कोविड को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आये इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं आज जी 20 के प्रसिडेंट के तोर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस global trust deficit को एक विश्वास एक भरोसे में बदलें यह हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय है और इसलिए सब का साथ सब का विकास सब का विश्वास सब का प्रयास का मंत्र हम सभी के लिए एक पत्ध प्रदर्शक बन सकता है बैश्विक अर्थिववस्ता में उथल पुथल हो नौर्थ और साउथ का डिवाइड हो इस्ट और वेस्ट की दुरी हो फूर्ड फ्यूल और फर्टिलाइजर का मेनेजमेंट हो टेरिजम और साइबर सिकुरिटी हो हेल्थ एनरजी और वोटर सिकुरिटी हो वर्तमान के साथ ही आने वाली पीजियों के लिए हमें इन चुनवतियों के ठोज समाधान के तरफ बढ़नाई होगा फ्रेंक्स भारत की जी ट्वेंटी प्रसिडेंसी देश के भीतर और देश के बाहर इंक्लूजन का सबका साथ का प्रतिक बन गई है भारत में ये पीपर्स जी ट्वेंटी बन गया करणों भारतिये इस से जुड़े देश के साथ से ज़्यादा शहरों में दोसों से ज़्यादा अधिक बैठके हुई सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था कि अफ्रिकन यूनियन को जी ट्वेंटी की स्थाई सदस्यता दी जाए मेरा विश्वास है कि इस प्रस्ताव पर हम सब की सहमती है आप सब की सहमती से आगे की कारवाई सुरू करने से पहले मैं अफ्रिकन यूनियन के अध्यक्ष को जी ट्वेंटी के स्थाई सदस्यता के रूप में अपना स्थान ग्रहन करने के लिए आमंत्रिक करता हूँ एक्सलेंसी प्रिकन शिर्टी की करने के रूप में रूप में आप इसके साथ ही मैं मीडिया के साथियों से भी विनम्रा आग्रा करूँगा कि वे अब हमें समय दें और इस सभागरू से बाहर जाने का कश्ट करें कठे होके मिलके काम जुने करन गया विश्यपदर दे जो मुद्दे ने उननों एकठ्या जो है हल कीता जाएगा तो यह बहुत एहम जो है वह जी शुरुवाद डेड़ वे रित बाद हुएगी सो डेड़ तो तिन वे तक ने तामा देव चाले मिटिंग आदा दोर चलेगा जो के बहुत खास रहें वाल है मेरा अलते उजाज़त है बढ़े रहो पीड़ी सी नहीं हुज़ना तान बाद